minku और उसके चार बच्चे। मिंकू के चारों बच्चे सो रहे होते हैं। मिंकू सुबह सुबह उठकर बच्चों का खाना वहीं पास में रख देती है और एक बच्चे को जगह देखकर उससे कहती है,
मैंने तुम लोग का खाना वहीं पास में रख दिया है, जब सब उठ जाए तो खा लेना।
तो बच्चा कहता है,
ठीक है माँ, हम लोग खा लेंगे, आप अपना ध्यान रखना।
इतना कहकर मिंकू रात का खाना ढूंढने निकल जाती है। जब वह थक हार कर घर को वापस लौटती है और बच्चों से पूछती है,
लोगों ने खाना खा लिया ना, कम तो नहीं पड़ा?
एक बच्चा जवाब देता है,
नहीं माँ, कम नहीं पड़ा, बल्कि खाना बच ही गया।
क्योंकि बच्चों को पता होता है कि माँ खाना नहीं खाई होगी, भूख हम भूखे ना रह जाएं इसलिए वही भूखे रह गई। या सोचकर बच्चे थोड़ा खाते हैं और थोड़ा माँ के लिए रख देते हैं। माँ भी समझ जाती है और मन में सोचती है, बच्चे कब इतने बड़े हो गए पता ही नहीं चला। माँ फिर खुद खाना खाती है और बच्चों को भी अपने हाथों से खिलाती है। फिर वह हंसते खेलते सो जाते हैं। बच्चों, वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.